नमस्कार दोस्तों, crime tak के यूट्यूब कहानी में आपका स्वागत है। मैं हूं सुप्रतिम बनर्जी और मेरे साथ आज कैमरे पर हैं मेरे सहयोगी दीपक सिंह। आज मैं आपको जो वाकया, जो कहानी सुनाने वाला हूं वो काफ़ी पुरानी है, लेकिन ऐसी है जिसे सुनना जो है वो काफ़ी अहम है। मैं दिलचस्प शब्द का इस्तेमाल करने से बचता हूं क्योंकि आफ्टर ऑल मैं आपको कोई मर्डर मिस्ट्री सुनाऊंगा तो किसी की जान चली गई और उसको मैं दिलचस्प या बहुत इंटरेस्टिंग ऐसा बोलूँ ये अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं कह रहा हूँ काफ़ी अहम है। तो ये घटना जो है वो 15 मई 2013 की है और घटना है दिल्ली की। दिल्ली में, नॉर्थ वेस्ट दिल्ली में एक लोकेलिटी है, एक जगह है जिसको ब्रिटानिया चौक कहते हैं। तो ये ब्रिटानिया चौक आमतौर पर बहुत ही क्राउडेड और बहुत ज़्यादा ट्रैफिक वाला इलाका है। तो इसी ब्रिटानिया चौक में 15 मई 2013 की रात को फुटपाथ पर एक शख्स औंधे मुंह पड़ा हुआ मिला। रात को तो किसी ने उसे नोटिस नहीं किया, लेकिन अगले दिन सुबह, यानी 16 की मैं आपको बात बताऊं, 16 की सुबह को हुआ यूं कि जब लोगों ने देखा कि एक आदमी औंधे मुंह फुटपाथ पर पड़ा हुआ है तो वो आदमी पास गया जिज्ञासावश, और पास जाने के बाद उसने जब करीब से देखा तो उसने ऑब्ज़र्व किया कि बहुत सारा खून जो है वो वहाँ पर बहकर सूख गया है जहाँ वो आदमी गिरा हुआ है। एक बार को उसको लगा कि शायद उसके गिरने की वजह से, मुंह के बल गिरने की वजह से चोट लगी हो, खून बहा हो, उसे समझ में नहीं आता एग्जैक्टली क्या मामला है। लेकिन जब एक आदमी खड़ा होकर, आपको तो पता है हमारे देश में ऐसा ही है, जब लोग किसी चीज़ को देखने लगते हैं तो वहाँ भीड़ इकट्ठी हो जाती है। कई इस तरह के प्रैंक वीडियो भी आपने देखे होंगे, दो चार लोग आसमान की तरफ देख रहे हैं तो पता चला कि पीछे 20 लोग खड़े हो गए, सारे आसमान में देख रहे हैं। तो यहाँ कुछ इस तरह का ही मामला था। वो फुटपाथ पर एक आदमी औंधे मुँह पड़ा हुआ था और एक आदमी ने जब उसको देखना शुरू किया तो वहाँ धीरे धीरे भीड़ इकट्ठी हो गई और भीड़ में से कुछ लोगों ने हिम्मत जुटाकर जो है उस आदमी को पलटने की कोशिश की और पलटा जब तो देखा कि सीने में चाकू के कई निशान हैं और खून तो निकला ही हुआ था। तो और जिस्म को देखकर यह भी बात समझ में आ गई कि मामला कत्ल का है, क्योंकि वो बंदा जिंदा नहीं था, उसकी जान जा चुकी थी। फ़ौरन पुलिस को लोगों ने फ़ोन किया वहाँ से और दिल्ली पुलिस वहाँ मौके पर थी। पुलिस स्टेशन जो है वो थाना सुभाष प्लेस लगता है, तो वहाँ की पुलिस मौके पर पहुँची और मौके पर पहुँचने के बाद पुलिस ने उस लाश को बरामद किया और बहुत बारीकी से मौके का मुआयना किया।
जब लाश की जामा तलाशी पुलिस ने ली, मतलब लाश को जब पुलिस ने कंप्लीट तरीके से उसको सर्च किया तो देखा कि मरने वाले आदमी की जेब में मोबाइल फ़ोन नहीं है, पर्स नहीं है, कोई दूसरी चीज़, सिगरेट, बीड़ी या जो भी चीज़ अगर कोई पीता खाता हो कुछ, तो कोई भी चीज़ उसकी जेब में नहीं थी, सारी जेबें खाली थीं। लेकिन बहुत टटोलने के बाद पुलिस को फाइनली एक जेब से एक कागज़ का छोटा सा टुकड़ा मिला, जिसे आप पुर्ज़ा कह सकते हैं, और उस पुर्ज़े में कुछ लोगों के नाम और नंबर लिखे हुए थे। बस इतनी सी चीज़ उसके पॉकेट से मिली। और जब पुलिस ने उस डेड बॉडी को रिकवर किया तो आसपास के लोगों से भी पूछा कि हाँ भाई, कोई पहचानता है तो बताओ कौन है ये मरने वाला। आसपास जितने भी लोग थे उन सारे लोगों ने कहा कि नहीं, हमें तो बिल्कुल नहीं पता कौन है, मतलब कोई आइडेंटिफाई नहीं कर पाया कुल मिलाकर। तो पुलिस के लिए बड़ी चुनौती थी कि विदाउट आइडेंटिफिकेशन इस मामले की तफ्तीश कैसे आगे बढ़ेगी। लेकिन जिस तरह से उसके पर्स, मोबाइल फ़ोन और दूसरी चीज़ें गायब थी, उससे पुलिस को लग रहा था कि हो सकता है कि इस आदमी का कत्ल जो है रैंडमली लुटेरों ने ही कर दिया हो, लूटपाट के इरादे से, इसीलिए जो कीमती चीज़ें हैं वो लुटेरे लूट कर चले गए। और एक दूसरी जो थ्योरी है या दूसरा थॉट है वो ये भी था कि हो सकता है कि रंजिश की वजह से कत्ल किया गया हो, क्योंकि एक नहीं कई चाकू मारे गए थे, तो आमतौर पर गुस्से में या दुश्मनी में आदमी कई सारे वार करता है, तो ये भी एक वजह हो सकती है। और ये जो चीज़ें गायब हुई हैं शायद वो इसलिए गायब किया हो कातिलों ने ताकि वो इस घटना को लूटपाट का रंग दे सके। बदमाश ऐसा भी करते हैं कि करते कुछ हैं, दिखाने की कुछ और कोशिश करते हैं। तो पुलिस जो है इन दोनों बातों पर सोच रही थी, इन दोनों थ्योरी पर काम कर रही थी। लेकिन इस मामले की तफ्तीश आगे बढ़ाने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ थी वो थी इस बंदे का पहचान पता करना। अभी तफ्तीश आगे, जैसे मैंने आपको बताया, पहचान पता करना सबसे ज़रूरी चीज़ थी, लेकिन पहचान पता कैसे चलती, क्योंकि पहचान पता करने का और कोई ज़रिया पुलिस को उस समय समझ में नहीं आ रहा था। तो पुलिस ने जो जेब में कागज़ का एक टुकड़ा था उसी टुकड़े पर अपना ध्यान केंद्रित किया और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, इत्तेफाक से उस कागज़ के टुकड़े में कुछ लोगों के नाम और नंबर ये सब लिखे हुए थे, कुछ होटलों के भी नाम नंबर लिखे हुए थे। तो ये सब देखकर पुलिस को ये भी लग रहा था कि शायद ये जो मरने वाला आदमी है वो किसी होटल के कारोबार से जुड़ा हुआ हो या होटल से जुड़ा कोई बिजनेस करता हो। पुलिस पता नहीं लगा पा रही थी, कंफर्म नहीं हो पा रही थी। पुलिस ने बहरहाल उन नंबरों पर फ़ोन करना शुरू किया और वो नंबर एक एक कर होटलों के ही निकले। और पुलिस ने अलग अलग नंबरों पर जब फ़ोन किया तो अलग अलग लोगों से उसकी बात हुई। इनमें से ज़्यादातर लोगों को पुलिस ने बताया कि हमें दिल्ली में दिल्ली पुलिस बोल रहे हैं, हम दिल्ली पुलिस से बोल रहे हैं और यहाँ सुभाष प्लेस इलाके में फुटपाथ पर एक बंदे की लाश मिली है, उम्र यही तकरीबन 40-45 साल की है, ये हुलिया है, क्या आप जानते हो, उसकी जेब से एक पुर्जे में आपके होटल का नंबर मिला है। तो ज़्यादातर लोगों ने जवाब जो है वो नाम ही दिया और ज़्यादातर लोग जो है उसे पहचान नहीं पाए। लेकिन पुलिस हर नंबर ट्राई कर रही थी और इसी कोशिश में पुलिस ने जब राजस्थान के एक होटल में फ़ोन किया, इत्तेफाक से राजस्थान में जिस शख्स ने वो फ़ोन उठाया उस आदमी ने इस घटना को सुनने के बाद और इस मरने वाले आदमी के हुलिये के बारे में पता होने के बाद उसने कहा कि उसे लगता है कि वो मरने वाले को पहचानता है। पुलिस को उम्मीद की किरण नज़र आई और पुलिस ने कहा कि ठीक है, हम तुम्हें लाश की तस्वीर भिजवाते हैं, देखो और देखकर बताओ कि क्या ये इसे तुम जानते हो, अगर जानते हो तो ये कौन है, जल्दी बताओ। होटल वाले के पास तस्वीर गई और होटल वाले ने फ़ौरन पहचान लिया कि अरे ये तो उम्मीद है। उम्मीद नाम था मरने वाले आदमी का। और राजस्थान के उस होटल वाले ने यह भी बताया कि उम्मीद है तो राजस्थान से ही, लेकिन वो कामकाज के सिलसिले में दिल्ली में रहता है, दिल्ली के शकूरपुर इलाके में रहता है। शकूरपुर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बेसिकली ये स्लम एरिया ही है और इंडस्ट्रीज़ भी है कई सारे। तो शकूरपुर इलाके में रहता है और उम्मीद है। कामकाज के बारे में जब पूछा पुलिस ने उसी आदमी से, क्योंकि अब एक ही आदमी था जो उम्मीद के बारे में जानता था अब तक, तो उससे जब कामकाज के बारे में पूछा तो उस आदमी ने बताया कि असल में ये उम्मीद जो है ये वर्कफोर्स या वर्कमैन सप्लाई का काम करता है। कहने का मतलब ये कि होटलों में वेटर, कुक और इस तरह के जो दूसरे छोटे मोटे काम करने वाले लोग होते हैं उनकी नौकरियां लगाता है, वो लोगों की सप्लाई करता है। ये काम उसका था और इसीलिए बहुत सारे होटलों के नंबर और कुछ वेटर्स के नंबर उसके उस पुर्जे में लिखे हुए थे। तो अब जब इतनी सारी बातें पता चल गई उसके बारे में कि वो काम क्या करता है, कहाँ रहता है, गांव कहाँ है, ये सारी बातें जब पुलिस को पता चल गई तो पुलिस ने पूरा फोकस जो है वो शकूरपुर पर कर दिया। और शकूरपुर में पुलिस उस लाश की तस्वीर के साथ डोर टू डोर घूमने भटकने लगी और पुलिस की मेहनत रंग लाई। पता चला जल्दी ही कि ये जो बंदा है उम्मीद, ये शकूरपुर के एल ब्लॉक में रहता है। पुलिस ने बिना वक्त गंवाए हुए पुलिस जो है सीधे एल ब्लॉक में पहुंची और एल ब्लॉक में लाश की तस्वीरें लेकर उम्मीद के घर के दरवाजे पर दस्तक दी। उम्मीद के जो घर वाले थे उनको इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था, वो बिल्कुल इत्मीनान की ज़िंदगी जी रहे थे। उम्मीद के घर में बच्चे तो थे, साथ में उम्मीद की बीवी भी वहाँ मिली शकूरपुर के एल ब्लॉक में, और उम्मीद का भाई भी मिला। पुलिस ने जब ये लाश की तस्वीरें दिखाई तो वो बीवी और भाई वो बुरी तरह रोने लगे। रोते ही पुलिस को ये बात समझ में आ गई, फिर ये पूछने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी कि भाई ये उम्मीद तुम्हारा फैमिली मेम्बर है या नहीं।
कुछ देर तक रोने के बाद जब दोनों थोड़े से सेटल हुए तो पुलिस ने पूछा कि भाई उम्मीद गायब था और आप लोगों ने पुलिस को भी नहीं बताया, इनकी हत्या हो गई, आपको कुछ पता नहीं है, क्या मामला है? तो घर वालों ने ये बताया कि उम्मीद दरअसल दिल्ली में ही काम करते हैं, लेकिन इनका हर हफ्ते दो हफ्ते में राजस्थान अपने घर जाना होता है और वहाँ से ये लौट कर भी आते हैं। लेकिन अभी इस बार जब लास्ट ट्रिप में वो गए थे राजस्थान तो वो लौट कर नहीं आए और इत्तेफाक से हम उनके मोबाइल फ़ोन पर कॉल कर रहे थे तो फ़ोन लग नहीं रहा था, तो हमें लगा कि शायद कहीं गाँव वाँव में ही होंगे जिसकी वजह से उनसे हमारी बात नहीं हो पा रही है, एक दो दिन में वो लौट कर आएंगे। तो इसीलिए हम थोड़े से मतलब हम कोई बहुत वरीड नहीं थे क्योंकि ऐसा वो करते थे। हमें नहीं पता कि उनका कत्ल कैसे हो गया और कहाँ हुआ, ये तो आप बता रहे हैं। तो पुलिस वालों ने फिर पूरी बात बताई कि देखिए उनकी लाश हमें बेसिकली 15 की घटना है और 16 मई 2013 की बात पुलिस ने बताई कि 16 मई की सुबह हमें उम्मीद की लाश जो है वो ब्रिटानिया चौक के पास एक फुटपाथ पर पड़ी हुई मिली थी और जिनको किसी ने चाकू मारे थे। तो घर वाले बहुत हैरान हुए और ये भी कहा कि भाई हमें तो किसी से उनकी दुश्मनी के बारे में पता नहीं है और ऐसी दुश्मनी की कोई चाकू मारे इस तरह से इतनी ब्रूटल तरीके से, ये मतलब हमारी समझ से तो परे है। घर वालों ने ये बात बताई। पुलिस ने ये भी पूछा कि अच्छा एक बात बताइए कि उम्मीद के पर्स में क्या क्या चीज़ें या उम्मीद की जेब में आमतौर पर उम्मीद क्या क्या लेकर चलता था, बिलोंगिंग्स जिसे कहते हैं वो क्या होते थे। तो घर वालों ने बताया कि देखिए पर्स और मोबाइल तो होता ही था और इसके अलावा और कोई ऐसी चीज़ उम्मीद नहीं रखते थे। अब पुलिस ने पर्स और मोबाइल के बारे में पता किया कि कहीं ऐसा तो नहीं कि घर में ही छोड़कर वो उम्मीद गया हो। तो घर वालों ने कहा कि नहीं, जब वो घर से आखिरी बार निकले थे राजस्थान के लिए तो अपने साथ पर्स और अपना मोबाइल फ़ोन लेकर गए थे। जब पुलिस को ये बात पता चली तो पुलिस को ये भी समझ में आया कि जब डेड बॉडी से पर्स और मोबाइल फ़ोन गायब है जो हमेशा उम्मीद अपने साथ रखता है, तो इसका मतलब जिसने भी कत्ल किया है उसने ये दोनों चीज़ें ज़रूर उम्मीद से लूटी हैं या उम्मीद का कत्ल करने के बाद अपने साथ रख ली है। तो पुलिस ने क्या किया, जो उम्मीद का मोबाइल फ़ोन नंबर था वो घर वालों से पुलिस ने लिया और उस मोबाइल फ़ोन नंबर को पुलिस ने सर्विलांस पर लगा दिया। सर्विलांस पर लगा दिया मतलब पुलिस इस इंतज़ार में थी कि मोबाइल फ़ोन नेक्स्ट टाइम जैसे ही स्विच ऑन होगा, क्योंकि अभी तो फ़ोन स्विच ऑफ था जब से कत्ल हुआ था तब से, तब पुलिस को उसके बारे में पता चल जाएगा, चाहे वो मोबाइल फ़ोन का सिम कार्ड ही क्यों ना बदल दिया जाए। मोबाइल फ़ोन में एक IMEI number भी होता है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर। तो उससे भी मोबाइल फ़ोन की लोकेशन जो है वो ट्रेस हो जाती है। और अगर उसी सिम कार्ड के साथ यूज़ करने वाला उसको ऑन करता है तब तो दोनों तरह से पता चल जाएगा, मतलब IMEI number जो है उससे भी पता चल जाएगा, प्लस सिम कार्ड से भी पता चल जाएगा। तो कुल मिलाकर सर्विलांस पर लगाने का यही मकसद था और पुलिस ने उस नंबर को फ़ौरन सर्विलांस पर लगा दिया। कुछ दिनों तक पुलिस इंतज़ार करती रही, लेकिन वो मोबाइल फ़ोन स्विच ऑन नहीं हुआ। अब पुलिस की सारी कोशिश जो है वो इसी बात पर थी और पुलिस का सारा ध्यान या सारा इंतज़ार जिसे कहिए कि इसी बात पर था कि कब मोबाइल फ़ोन स्विच ऑन हो और कब उसे इस मामले की तफ्तीश में थोड़ा और आगे बढ़ने का रास्ता मिले। फाइनली वो दिन आया। 2 से 3 दिनों के दरमियान मोबाइल फ़ोन स्विच ऑन हुआ, लेकिन इससे पहले कि पुलिस उस स्विच ऑन मोबाइल फ़ोन को ढूंढती हुई जीरो इन करती हुई वहाँ तक पहुँचती, वो मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ भी हो गया। लेकिन इतनी थोड़ी देर के लिए उस फ़ोन का स्विच ऑन होना और फिर स्विच ऑफ हो जाना, इसने भी पुलिस के लिए बहुत बड़ा काम किया। पुलिस को पता चल गया कि मोबाइल फ़ोन दिल्ली में ही स्विच ऑन हुआ है और पुलिस को यह भी पता चला कि मोबाइल फ़ोन कहीं बहुत दूर दराज में नहीं दिल्ली में, बल्कि उसी शकूरपुर इलाके में ही है जहां का ये उम्मीद रहने वाला है। टावर का लोकेशन पता करती हुई किस टावर से उसके सिग्नल पहली बार आए स्विच ऑन होने के बाद, पुलिस एक छोटे से गुमटी नुमा दुकान में पहुंची जो शकूरपुर इलाके में ही है। उस दुकान में पहुंचने के बाद पुलिस ने मोबाइल जो दुकान का मालिक था उससे पुलिस ने पूछा कि हाँ भाई, इस नंबर का मोबाइल फ़ोन तुम्हारे पास है, कैसे मिला तुम्हें बताओ। तो वो पुलिस को देखकर पहले तो सक पका गया, पहले इनकारी कर रहा था, लेकिन जब पुलिस ने कहा कि भाई चालाकी नहीं जल्दी बताओ, तो उसने फिर कहा कि देखिए मैं तो ये फ़ोन लेना नहीं चाह रहा था क्योंकि इस फ़ोन का जो कीपैड है वो लॉक है और मैं इसे खोल नहीं पा रहा हूँ, लेकिन 2 दिन पहले, बल्कि 15 तारीख, 15 नहीं 16 मई को हमारे पास 2 लड़के आए थे और उन 2 लड़कों ने ये फ़ोन जो है मुझे बहुत सस्ते कीमत पर देने की बात कही। तो कीपैड खुल नहीं रहा था, मैंने मना कर दिया था, लेकिन जब उन्होंने इंसिस्ट किया तो मैंने ये फ़ोन ख़रीद लिया। तो कितने में ख़रीदी, एग्जैक्ट प्राइस तो खैर अभी मुझे नहीं पता है, मैं आपको ईमानदारी की बात बताऊं, लेकिन बहुत सस्ती कीमत पर उस दुकानदार ने ये मोबाइल फ़ोन ख़रीद लिया था। और दुकानदार ने ये बताया कि ये मोबाइल फ़ोन 2 लड़के उसके पास लेकर आए थे 16 मई की सुबह को।
ये जानकारी पुलिस के लिए बहुत वाइटल इन्फॉर्मेशन थी। पुलिस को ये बात भी समझ में आ गई उस दुकानदार से पूछताछ करने के बाद कि भाई मोबाइल फ़ोन तो बेशक इस दुकानदार के पास है, लेकिन इस दुकानदार को न तो उम्मीद का पता है और न ही उससे उसके कत्ल से कोई लेना देना है। पुलिस ने इस दुकानदार से पूछा कि भाई वो दो लड़के कौन थे, फ़ौरन उसके बारे में बताओ, अगर गनीमत चाहते हो या अगर चाहते हो कि तुम्हें जेल ना जाना पड़े। तो दुकानदार को जितना पता था उसके मुताबिक दुकानदार ने जिन दो लड़कों का जिक्र किया था उसमें से एक लड़के का नाम था साजिद और दूसरे लड़के का नाम हम आपको नहीं बता सकते क्योंकि वो माइनर था, यानी 18 साल से कम उम्र का था। लेकिन दुकानदार ने पुलिस को बहरहाल इन दोनों लड़कों के नाम बताए। साजिद के बारे में जब पुलिस ने पता किया तो ये साजिद जो है उसी शकूरपुर इलाके की जेजे कॉलोनी का रहने वाला था और साजिद जो है एक छंटा हुआ झपटमार था, जिसे इंग्लिश में स्नैचर कहते हैं। मतलब आप जा रहे हो, आपका मोबाइल फ़ोन लूट लेंगे, पर्स लूट लेंगे। और दिल्ली में इस तरह की इतनी घटनाएं होती हैं, मैं आपको क्या बताऊं, मैंने कई अपनी आंखों के सामने इस तरह की घटनाएं होती हुई देखी हैं। वो किससे भी कभी बताऊंगा। तो साजिद के बारे में पता चला कि ये एक छंटा हुआ झपटमार है और उस इलाके में ही ऑपरेट करता है, शकूरपुर इलाके में। तो पुलिस को बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं हुई उसको पहचानने में, क्योंकि पुलिस के बही खातों में भी इलाके के बदमाशों का नाम होता है। तो पुलिस ने फ़ौरन साजिद को इंटरसेप्ट किया, उसे उठा लिया और उसके साथ साथ उस माइनर को भी उठाया जो साजिद के साथ 15 मई की रात को था। इन दोनों से पुलिस ने पूछताछ की तो पहले तो दोनों ने मना किया, लेकिन फिर बाद में दोनों ने कबूल कर लिया कि हाँ, उन्होंने 15 मई की रात को एक आदमी को चाकू मारे थे। उस आदमी का क्या हुआ है इन्हें नहीं पता, लेकिन उनको लग रहा था कि शायद वो आदमी मर चुका है। तो साजिद को जब पुलिस ने बताया कि हाँ, तुम्हारे चाकू के वार से वो आदमी मर गया है, तो अब पूरी बात बताओ, जेल जाने की तैयारी करो। तो साजिद मरता क्या ना करता, पुलिस की ठुकाई पिटाई भी हो रही थी। तो साजिद ने पूरी कहानी बताई। उसने बताया कि मुझे जो है नशे की लत है और जब मुझे नशे की चीज़ें नहीं मिलती तो मैं बड़ा बेसब्र हो जाता हूँ, अब तकलीफ़ होती है मुझे, तो इसीलिए मुझे हर कीमत पर जो है पैसा चाहिए होता है। और पैसा लूटने के लिए उस रात को 15 मई 2013 की रात को मैं अपने इस दोस्त के साथ ब्रिटानिया चौक के पास खड़ा था और मैंने ये नोटिस किया कि आज़ादपुर की तरफ से देर रात को तकरीबन 12 बजे या उसके भी बाद में एक आदमी पैदल चलता हुआ चला आ रहा है। जब मैंने उस आदमी को देखा तो हम फ़ौरन एक फुट ओवर ब्रिज के नीचे छिप गए और हम इंतज़ार करने लगे कि वो बंदा हमारे पास आए तो हम उसे लूटें। जब वो हमारे पास आया तो चूंकि मुझे बहुत ज़्यादा तलब लगी थी नशे की, मैं इंतज़ार नहीं कर सकता था, तो मैंने पहले उस पर चाकू से ही हमला कर दिया, बिना ये जाने समझे हुए, बिना ये सोचे हुए कि वो आदमी कौन है, क्या है, उसके पास क्या मिल सकता है।
और चाकू से हमला करने के बाद जब वो बेहोश होकर ज़मीन पे गिर गया तो हमें लगा कि ये मर चुका है। उसके बाद उसका पर्स और मोबाइल फ़ोन हमने ले लिया। पर्स से हमें कुछ पैसे मिले जिससे हमने अपने लिए नशे का सामान ख़रीदा। पर्स तो हमने फेंक दिया है और मोबाइल फ़ोन जो है वो मैंने अपने गली में ही इस शकूरपुर के फ़लाँ दुकानदार को बेची थी। और जाहिर है उसी मोबाइल फ़ोन के ज़रिए पुलिस अब साजिद और उसके साथी तक पहुंच चुकी थी। तो इस तरह से पुलिस ने जेब में मिले कागज़ के एक छोटे से टुकड़े के ज़रिए एक ब्लाइंड मर्डर केस को सॉल्व किया और वो भी चंद दिनों के अंदर किया। इस पूरे मामले के इन्वेस्टिगेशन में पुलिस ने कितना जतन उठाया, कितनी जतन किए, ये सब आपको सुनकर ये बात समझ में आ गई होगी। साजिद तो फ़िलहाल जेल में है और उसका जो जूनियर है वो चूंकि माइनर था, उसे रिमांड होम में बहुत ज़्यादा सज़ा होती मर्डर के मामले में तो भी 3 साल से ज़्यादा तो नहीं होती, तो 3 साल के बाद वो निकल गया होगा ऐसा मुझे लगता है। तो ये है पूरी कहानी जिसमें एक बेगुनाह बेकसूर आदमी की हत्या दिल्ली के झपटमारों ने सिर्फ अपनी नशे की लत की वजह से कर दी। और ये एक ऐसा कत्ल था जो बिल्कुल जिसे कहते हैं कि कंप्लीट ब्लाइंड मर्डर, जिसकी लाश देखकर कोई उसे पहचानने वाला भी नहीं था। यहाँ तक कि जो बंदा मरा था उसके घर के लोगों को भी नहीं पता था कि हमारे आदमी का, हमारे फैमिली मेम्बर का कत्ल हो चुका है या वो गायब है, चलो गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराएं, क्योंकि उन्हें तो लग रहा था कि वो गांव गया है, वापस आएगा, लेकिन इधर उसकी जान चली गई थी। लेकिन कड़ी दर कड़ी जोड़ती हुई पुलिस ने इस ब्लाइंड मर्डर केस को सुलझाया और ये एक बेहतरीन इन्वेस्टिगेशन का नमूना है। मुझे लगा कि ये कहानी बेशक पुरानी हो, 2013 की हो, लेकिन आप लोगों को मुझे ये कहानी ज़रूर सुनानी चाहिए। मेरी ओर से इतना ही, लेकिन कहीं जाइएगा नहीं। आपको पता है कि टू वे कम्युनिकेशन का जो सिलसिला है उसको हमने बरकरार रखा है और बहुत सारे कमेंट्स आप लोगों के मिलते हैं, ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स आप लोगों की तरफ से मिलता है। मैं कृतज्ञ हूं आप सबका, दिल की गहराइयों से आप सबका अभिनंदन करता हूं। और अभी कुछ कमेंट्स आप सबके मैं पढ़ने वाला हूं और जिनका नाम या जिनके कमेंट्स मैं अभी नहीं पढ़ पाऊँगा, प्लीज़ आप इसको अदरवाइज़ न लीजिएगा। मैं पहले भी ये बात कई बार कह चुका हूँ कि अगर नहीं पढ़ता हूँ तो आप ये समझ लीजिए कि वो कमेंट मैं स्किप कर गया हूँ, मिस कर गया हूँ, वो मेरी कमी ज़रूर है, लेकिन उसमें कोई इंटेंशन नहीं है। लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग कहते हैं कि अरे क्या आप नाराज़ हैं। मैं क्यों नाराज़ होऊंगा, ये तो मेरी खुशकिस्मती है कि आप कमेंट कर रहे हैं। नाराज़ होने की कोई वजह ही नहीं है। कुल मिलाकर मैं हमेशा ही विनम्र हूँ और हमेशा ही आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ और रहूँगा। बहरहाल आइए कमेंट्स का सिलसिला शुरू करते हैं।
छेदा लाल के नाम से एक आईडी है या छेड़ा लाल जो भी हो, तो उन्होंने लाइक किया है हमारे पिछले वीडियो को। Thank you very much. Suparna Roy Soma, आज की कहानी सुन के बहुत सैड हो गई हूँ। उन्होंने कहा कि एक माता पिता अपनी लाडली बेटी को पाल पोष करके बड़ा करते हैं और उसके बाद जब किसी बेटी के साथ इस तरह की घटना होती है तो बड़ी तकलीफ़ होती है। कौन सी घटना है और क्यों सुपर्णा रॉय सोमा बहुत सैड या डिस्टर्ब्ड हैं, इसके बारे में मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे हमारे दर्शकों ने कहा है कि जब आप अपने वीडियो में पुराने वीडियो का जिक्र कर देते हैं और उसकी कहानी का खुलासा कर देते हैं तो वो वीडियो देखने का जो इंटरेस्ट होता है, जो रुचि होती है, वो ख़त्म हो जाती है। तो इसीलिए उस वीडियो के बारे में तो नहीं बताऊंगा, लेकिन सुपर्णा ने जो बात कही वो मैंने आप सब तक पहुंचा दिया। और सुपर्णा ने और भी तारीफ़ की है, उन्होंने कहा है कि you are so humble and sweet spoken Supratim da, may Krishna bless you. Thank you very much Suparna. Again I am humbled and feeling blessed to get so much love and attraction, affection from all you people. Thank you very much. Veena Vivian ji का भी मैसेज आया है, वो लिख रही हैं, hi sir ji, nice to see you, your new location and sitting arrangements. हाँ, वो एक टेम्पोररी अरेंजमेंट था जो हमने कल किया था और यही हमारा परमानेंट ठिकाना है, यही हमारा छोटा सा कोजी सा स्टूडियो है। और विलियम हिल का भी कमेंट आया है, उन्होंने भी दहेज प्रथा के खिलाफ अपनी बात कही है। और अजय जांगीर साहब जो जयपुर से हैं, अक्सर कमेंट करते हैं, इनको मैं आइडेंटिफाई करने लगा हूं। इन्होंने लिखा है कि क्या आज तक की तरह अदर न्यूज़ चैनल भी ऐसी स्टोरी यूट्यूब पर सुनाते हैं? अजय जांगीर साहब, आपको फिर ढूंढना होगा। देखिए, ऐसी स्टोरी तो आज तक भी नहीं सुनाता, ऐसी स्टोरी सिर्फ crime tak ही सुनाता है। Crime tak आज तक से जुड़ा हुआ ज़रूर है। रानी गिल, आपकी हर बात अच्छी होती है, आप जो कुछ भी बोलते हैं वो अच्छा ही होता है। I like you sir. Thank you Rani, thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। क्रिस मीना के नाम से एक कमेंट है, उन्होंने दहेज प्रथा की बहुत ही आलोचना की है और कहा है जो भी गुनहगार होते हैं, इस तरह की घटनाओं को अंजाम देते हैं, उनको फांसी होनी चाहिए। शेख अब्दुल हाई के नाम से एक कमेंट है, इन्होंने कहा है कि वो दुबई में फार्मासिस्ट का जॉब करते हैं, 2 बजे उनका लंच ब्रेक होता है और वो रूम पर आकर खाना खाते हैं और फिर सोने जाते हैं। आपकी स्टोरी सुनते सुनते सो जाता हूँ और रात में शम्स सर की स्टोरी सुनते हुए सोता हूँ। आपका voice too good, thank you very much. लेकिन शेख साहब ज़रा ये बताइए, आप दोपहर को लंच ब्रेक में आते हैं और स्टोरी सुनते हुए सो जाते हैं, फिर वापस काम पर नहीं जाते? ये मेरी एक जिज्ञासा है, आपको मुनासिब लगे तो इसका जवाब दीजिएगा। विवेक पटेल साहब, उन्होंने लिखा है कि पुलिस अगर इसी तरह हर केस में एक्टिव रहे तो वाकई पुलिस की तारीफ भी होगी और सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। विवेक जी, बिल्कुल आपने सही बात कही। शहनवाज अंसारी साहब हैं, सुप्रतिम बनर्जी साहब वो लिख रहे हैं, सुप्रतिम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। शहनवाज अंसारी साहब, मजबूर हो गया हूँ कमेंट करने पर, आप और शम्स सर का चेहरा भी रोज़ कहानी सुनते हुए मेरी आंखों के सामने हूबहू वैसे ही दिखाई देता है जैसे वारदात देखते हुए दिखता है। तब आप रिपोर्टिंग करते हुए पैकेज के आखिर में कहते हैं मैं सुप्रतिम बनर्जी आज तक। इन्होंने बहुत लंबा चौड़ा कमेंट लिखा है। ये कमेंट मैं पढ़ूंगा तो ज़रूर पूरी तसल्ली से अंसारी साहब, लेकिन यहाँ इतना कमेंट पढ़ूंगा तो शायद हमारे दूसरे दर्शक थोड़ा बोर हो जाएं, इसीलिए बुरा ना मानिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं अब आगे बढ़ूँ और ये कमेंट बाद में तसल्ली से पढ़ूँ। Thank you very much Ansari साहब इतना वक्त निकाल कर कमेंट करने के लिए। विवेक कुमार, मैं अक्सर आपकी कहानी का वेट करता हूं सर, बहुत अच्छा लगती है, बहुत अच्छी लगती है आपकी स्टोरी। Thank you. कबू था के नाम से भी एक आईडी है sir ji, you are my favourite, take care sir ji, I am from Hong Kong. ठीक है कबू था जी, हांगकांग में रहिए, रॉकिंग वक्त गुजारिए, बहुत शानदार। कमल बोम्बले, समाज का बहुत पतन हुआ है, इन्होंने कहा। बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है, समाज का बहुत पतन हुआ है। गगन चौधरी जी हैं, शम्स ताहिर खान जी का अपना मुकाम है और आपका अपना अलग मुकाम है। आप अपनी अदा से और अंदाज में बोलते हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, दोनों की तुलना करना गलत है। शम्स जी बहुत सीनियर हैं, उनके हिसाब से और उस हिसाब से आपकी प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी है। Good luck sir. Gagan Chaudhary ji, you have made my day, thank you very much. 2-4 litre खून आप सबने मिलकर अब तक बढ़ा दिया है मेरा, रक्तदान कर सकता हूँ। मनोज प्रभाकर, कानपुर की 30 लाख की रकम की फिरौती की का कुछ पता चला सर, प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। बिल्कुल आपको तो पता है, वो एक लड़का था संजीत यादव जिसकी हत्या हो गई और उसके घर वालों ने कातिलों को फिरौती भी दे दी। विडंबना देखिए कि अभी तक उस बच्चे की लाश भी नहीं मिली है, तो ये बहुत ही दुखद कहानी है। अच्छा, इन्होंने लोकेंद्र जी के बारे में भी कमेंट किया है और खैर प्रभाकर जी, ये लोकेंद्र जी खुद ही पढ़ेंगे ये कमेंट तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मैं इसमें कुछ बोलूँ ये अच्छा नहीं लगता। दीपू गाट के नाम से एक आईडी है, उन्होंने लिखा है हेलो सर कैसे हो, thank you, बढ़िया हूँ दीपू भाई, अच्छा हूँ मैं। Simanta Das, very good narration, keep it up. Vikas Sharma, your voice depicts your lovable and caring nature. Vikas Sharma ji, thank you very much Vikas ji. आपने भी जो मुझे इस तरह से पहचाना है ये आपका भी बड़प्पन है विकास जी, मैं बहुत ही कृतज्ञ हूँ। डेथलेस गेमर, ऐसे लोगों को फांसी हो जानी चाहिए। वो पिछला जो हमने कत्ल की कहानी सुनाई थी उसके बारे में वो कह रहे हैं। प्राट एस के नाम से एक आईडी है, ये लिखते हैं सुप्रतिम सर, आपकी और शम्स सर की बताई एक एक स्टोरी सुनने के बाद मन में ये आता है कि ऑलमोस्ट हर एक कहानी का अंजाम यही हुआ कि गुनहगार पकड़ा गया, फिर लोग इतना कॉन्फिडेंस कैसे लाते हैं कि जुर्म करते हुए पकड़े नहीं जाएंगे, इतना कॉन्फिडेंस। बिल्कुल आपका ये सवाल बहुत सही है और इसका जवाब देने में मुझे खुशी होगी। बेसिकली मुझे लगता है कि जो लोग क्राइम करते हैं वो दो सूरत में करते होंगे। एक तो फिट ऑफ रेज में करते हैं, यानी अचानक आए गुस्से की वजह से कोई कत्ल कर दिया, और जो कैलकुलेटेड तरीके से कत्ल करते हैं उन बेवकूफ़ों को ये लगता है कि वो कत्ल करके बच जाएंगे।
देखिए, दुनिया में करोड़ों अरबों लोग रहते हैं, आपको तो पता है, और crime tak के ज़रिए बहुत सारे लोग जो मैं तो ये भी मानता हूँ कि कुछ ऐसे भी प्रोबेबल क्रिमिनल्स होंगे जो crime tak देखते होंगे शायद हमसे स्टोरी आइडिया लेने के लिए या क्राइम का आइडिया लेने के लिए, जैसे आपसे कई लोग कहते हैं आप में से, लेकिन उनको अब ये भी समझ में आता होगा कि ये मामले जो है वो सुनर और लेटर उनका खुलासा भी हो जाता है। तो कुछ लोग ऐसे भी होते होंगे जो होमवर्क करते होंगे बहुत तगड़ी, उनको लगता होगा कि भाई पूरी तैयारी कर लूँगा और जुर्म करूँगा, पकड़ा नहीं जाऊँगा। लेकिन उन बेवकूफ़ों को ये नहीं पता होता कि वो चाहे जितनी तैयारी कर ले पकड़े जाते हैं। 99.99% या जो भी कह लें, बिल्कुल क्लोज, ज़्यादातर मामले पकड़े जाते हैं। कुछ एक मामले ऐसे होते हैं जो अनसुलझे रहते हैं। अच्छा, सज़ा की जहाँ तक बात है, बहुत सारे मामलों में सज़ा होती है, कुछ लोग सबूतों और गवाहों के अभाव में बच भी जाते हैं, लेकिन फिर भी मर्डर केस में जब आप एक बार पकड़े जाते हैं और जेल जाते हैं तो ये भी हो सकता है कि आपको आसानी से बेल न मिले और वो केस चलता रहे। सज़ा से पहले आप अपनी हिस्से की आधी सज़ा काट चुके होते हैं। तो इसीलिए किसी को अगर ये भी कॉन्फिडेंस होता है कि मैं तो जेल नहीं जाऊंगा, तो वो भी उसकी गलतफहमी है। और जो लोग हिम्मत जुटाते हैं अपराध करने की, उनको तो मैं बेवकूफ़ी कहूँगा। और भी भावनाएं मन में हैं, लेकिन उनका यहाँ प्रगटीकरण करना ठीक नहीं होगा, उनको उजागर करना ठीक नहीं होगा। ब्लडी सोल के नाम से आईडी है, बहुत ही भयानक आईडी है भाई। आज की स्टोरी में आपको देख ही नहीं पाया क्योंकि अंजना ओम कश्यप जी ने मुझे उनका क्वेश्चन करने का अंदाज़ पसंद है और मैं शाम को 6 बजे हल्ला बोल सुनता हूँ with family, love you sir. अरे तो ब्लडी सोल साहब क्या करूँ, आपने आईडी का नाम ही ऐसा रखा है। तो अंजना जी का प्रोग्राम देखने के बाद हमारा लाइव स्टोरी सुन लिया कीजिए, और आपने सुना ही होगा तभी आपने कमेंट किया है, हो सकता है पूरी तरह ठीक से ना सुन पाए हो आप। Meena Sati, nice video, like your voice, thank you very much Meena ji. Ashok Pandey, आपकी कहानी कहने का तरीका पसंद है मुझे। Gopi Goraya, very nice sir ji. Jagga Daku Punjab की कहानी सुनाइए प्लीज़। गोराया जो है वो लुधियाना के पास एक लोकेलिटी है, आप वहीं से होंगे, इसीलिए आपने अपने नाम के साथ गोराया लगा रखा है। और बाकी जग्गा डाकू पंजाब की कहानी सुनना चाह रहे हैं तो मेरा जो क्राइम रिपोर्टर का इंस्टिंक्ट है वो कहता है कि बिल्कुल आप गोराया से ही होंगे ज़रूर। रीच you soon ID है सर, आपसे ना हो पाएगा, शम सर को बुलाओ, आप देखो कोई ऑफिस में कोई और काम हो तो। इतनी भी क्या नाराज़गी है दोस्त। चलिए मैं कोशिश करता रहूँगा, अगर आपको नहीं जमता हो तो थोड़ा सा धैर्य रखिए, हो सकता है कि अगली कहानी में आपको थोड़ा अच्छा लगूँ मैं, या हमारी कहानी थोड़ी अच्छी लगे। सौरभ मल्लिक साहब, ऐसे लोग शादी क्यों करते हैं, ऐसे लोग पैदा ही क्यों होते हैं? बिल्कुल आपकी बात सही है, बहुत सारे लोग जो हैं वो अपराध करते हैं और अपराध करने की ज़मीन तैयार करते हैं अपनी अलग अलग हरकतों से, इससे बचने की ज़रूरत है। तूफ़ान एक्सप्रेस न्यूज़ के नाम से एक आईडी है, इन्होंने एक ही कमेंट लिखा है, बीजेपी जिंदाबाद। ठीक है भाई, आपको बीजेपी की जीत और जिंदाबाद होना मुबारक हो, इसमें कोई बुराई नहीं है।
हर आदमी को अपनी आज़ादी है कि वो किसी भी पार्टी का पक्ष ले, नागरिक होने के नाते। कला कुमार, यकीन नहीं होगा फेक स्टोरीज़ खुद बना लेते हैं जी, सच में मुझे ऐसा लगता है क्योंकि बहुत सी स्टोरीज़ फेक लगती है। कला कुमार जी ने अपना दिमाग चलाया है और वो कह रहे हैं कि बहुत सी स्टोरी फेक लगती है और खुद ही बना लेते हैं ऐसी स्टोरी। पता नहीं ये बात इन्होंने हमारे लिए लिखी है या किसके लिए लिखी है, क्योंकि मैं तो इस कमेंट को अपने लिए सोच भी नहीं सकता। कहानी न हो तो कहानी न सुनाऊं, कोई काल्पनिक कहानी सुनाऊं जिसको मैं ये बताकर सुनाऊं कि ये काल्पनिक कहानी है, किस्सा है, लेकिन यहाँ बैठकर आपको जुर्म की फ़र्ज़ी कहानी सुना डालूं, ऐसा तो मैं कतई सोच भी नहीं सकता, करना बहुत दूर की बात है। संध्या शॉ, इन्होंने लिखा है दहेज के लालची लोगों को फांसी होनी चाहिए। डबल कॉइन वेरी गुड लिखा है। रिश्ते जोड़ने से पहले परिवार को अच्छी तरह परख लेना चाहिए, उन्होंने ये भी लिखा है। मिस्टर KSM, भाई आप लोग चाहे कुछ भी कहो, सर की आवाज़ भी बहुत अच्छी है और अंदाज़ भी अच्छा है, बट मेरे कानों में सिर्फ शम्स साहब की आवाज़ ही अच्छी लगती है। ठीक है, इसमें चलिए ये पूरा विन विन सिचुएशन है मेरे लिए। आपने मेरे लिए भी कुछ अच्छी बातें लिखी हैं और बाद में ये कहा है कि आपकी कानों को शम्स साहब की आवाज़ अच्छी लगती है। बिल्कुल अच्छी लगनी ही चाहिए, उनकी आवाज़ भी अच्छी है, उनका अंदाज़ भी अच्छा है, मैं भी उनके मुरीद और फ़ैन में से एक हूँ। सुरेश परिहार जी, जय श्री महाकाल सर, इन्होंने लिखा है, बिल्कुल उज्जैन से ही होंगे, मेरे ख्याल से कल भी इनका कमेंट था, हमने पढ़ा था। नीरज तिवारी, आप सही से कहानी बताते हैं, इन्होंने कॉम्प्लीमेंट किया है नीरज तिवारी जी ने, thank you very much. Rasta man 420, please tell the full story of Debjani Banik case in 80s in West Bengal. Research करूंगा रास्ता मैन साहब या मैडम जो भी हैं आप, पता चलेगा, मैन है तो मैडम सर ही होंगे, पता चलेगा तो बताऊंगा। देवी सिंह सिसोदिया जी का भी कमेंट आया है। VI वेक के नाम से एक आईडी है, इन्होंने मुझे जो है कहा है कि मुझे सुधार करना चाहिए अपने बोलने के तौर तरीके पर, शम्स ताहिर खान साहब को मुझे ध्यान से सुनना चाहिए और बारीकियों पर ध्यान देना चाहिए। और उन्होंने कहा है कि बहुत संवेदनशील विषय जो है मैं पेश करता हूं, तो इसीलिए मुझे अपने बोलने के अंदाज़ में सुधार करना बहुत ज़रूरी है। Thank you very much Vivek ji. अच्छा, विवेक ही है लेकिन वी और वेक के बीच में आपने स्पेस दे रखा है, इसलिए मैं उसको पूरी तरह पढ़ नहीं पाया। विवेक जी, मैं कोशिश करूंगा कि आपकी उम्मीदों पर और खरा उतरूं। गौरव बत्रा जी, बैनर्जी सर आपकी स्टोरी टेलिंग का तरीका अलग है, आप रोज़ आया कीजिए। Thank you very much Gaurav ji. LN Tripathi साहब, इन्होंने कहा है कि गुनहगारों को कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए तभी समाज में सुधार होगा। रवि गुलिया जी, उन्होंने लिखा है कि मुझे लगता है कि अगर आप इसी रफ्तार से चलते रहे तो बहुत आगे तक जा सकते हो sir. Thank you very much आपकी शुभकामनाओं के लिए रवि जी। दीदारुल बापू जी, दीदारुल बापू ने ये कहा है, मैंने पिछली बार कहा था कि बहुत सारे दोस्त हमारे इस तरह के कमेंट करते हैं कि मेरी कहानी सुनकर या शम्स ताहिर खान साहब की कहानी सुनकर उनको नींद आ जाती है, तो मैंने ऑन लाइटर नोट हंसी मजाक वाले लहजे में ये कहा था कि ये नींद आने के दोनों मायने हो सकते हैं कि या तो इतना बोरिंग है कि नींद आ जाती है कि और सुन नहीं पाते हैं यार बस करो, और दूसरी ये कि सुकून मिलता है कहानियों को सुनकर, इसलिए नींद आ जाती है। तो दीदारुल जी ने हौसला अफजाई करते हुए कहा है कि नींद आना जो है, कोई भी अगर ऐसा लिखता है तो वो कॉम्प्लीमेंट ही है, उसको पॉजिटिवली लीजिए। बिल्कुल दीदारुल, मैं ये बात समझता हूँ, लेकिन चूँकि थोड़ा हंसना बोलना भी ठीक होता है और बहुत सारे हमारे दर्शकों की शिकायत होती है कि मैं हमेशा बहुत सीरियस सा बनकर बैठा रहता हूँ, तो ये तरीका भी ठीक नहीं है, इसीलिए थोड़ा हंसने बोलने की आदत डालने की कोशिश कर रहा हूँ। Thank you very much आपकी हौसला अफजाई के लिए। रॉकी राज का भी कमेंट आया है और कौर सिद्धू, इनका नाम नरिंदर कौर है, इन्होंने मुझे अपना नाम बताया है, मुझे याद आ गया। और इन्होंने लिखा है कि वो गुरमुखी मैं पढ़ सकता हूँ, ये जानकर उनको बहुत खुशी हुई और बंगाली होने के बावजूद। और सेकेंडली उन्होंने कहा है कि बाजू में मैंने कड़ा पहन रखा है जो 5 ककारों में से एक है, तो ये भी उनको बहुत अच्छा लगा। Thank you Narinder ji, thank you very much. Dasu Haldar, ये बंगाली सज्जन हैं, इन्होंने लिखा है कि सर रिएक्शन की कमी है बातों में, इम्प्रूव कीजिए। थोड़ा सा और डिटेल में अगर एक्सप्लेन करके बताएं हालदार साहब तो मैं थोड़ा और अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करूंगा। रिएक्शन मतलब क्या? मतलब आपको मेरा चेहरा थोड़ा फ्लैट लगता है, मतलब जब मैं कोई मर्डर की बात बताता हूं तो मुझे थोड़ा दुखी नज़र आना चाहिए आप, या जिसे कहते हैं कि थोड़ा और ज़्यादा एक्सप्रेसिव होना चाहिए चेहरे से, मेरे भाव भंगिमाओं से। क्या आप ये कहना चाह रहे हैं? अगर ऐसा है तो प्लीज़ एक बार और कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा कि आपकी उम्मीदों पर खरा उतरूं। सुमन शर्मा जी, आपकी और शमसर की आवाज़ दिल और दिमाग को सुकून देती है, सारा स्ट्रेस लगता है ख़त्म हो गया। मंगलाव चित्रकार, अजहर मंसूरी, गोलू दीक्षित, अजहर मंसूरी, बगीचा सिंह जी, सुमन शर्मा जी, सौरभ सोनी जी, प्रेम श्रेष्ठा जी, आसिफ खान, सोनू यादव, फरजाना अजीज़, सुप्रिया बनर्जी, शाह मुरुगेश, परूप श्रेष्ठा जर्मनी हैमबर्ग से, शोएब खान, दक्ष यादव, निशाद आलम और मोहम्मद आदिल, अनीता ज्वाला, नूर आलम। कुछ लोग बड़े हक से कमेंट करते हैं कि रोज़ रोज़ गायब रहने का आपका कोई हक नहीं है, फैमिली है हमारी, सिर्फ CRIME TAK नहीं। कितनी अच्छी बात है ये। मतलब देखिए, इस कमेंट में गुस्सा तो है, लेकिन कितना प्यार भरा गुस्सा है, ये अच्छा लगता है। मतलब बिल्कुल जब आप लोग हड़काते हैं मुझे तो I feel happy sometime. Bittu Singh ji, आपके कहानी सुनने का बहुत मज़ा आता है सर। गौरव सर, देखिए हमने लेटेस्ट कमेंट पढ़ने शुरू किए थे और बहुत सारे कमेंट मैं पढ़ चुका हूँ, लेकिन अब इसी तरह पढ़ता रहूँगा तो जाहिर है सब जो लेटेस्ट वाले हैं वही पढ़ पाऊँगा, तो इसीलिए स्क्रॉल करके अब रैंडमली आगे जा रहा हूँ। जिन लोगों ने पहले कमेंट्स किए होंगे अब उनका कमेंट थोड़ा पढ़ता हूँ ताकि उनको ये ना लगे, नेग्लेक्टेड फील ना हो, क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि उनका कमेंट मैं जानबूझकर नहीं पढ़ता हूँ। जूनियर हाइड्रा YT के नाम से एक आईडी है, उन्होंने एक डायग्राम सा बनाकर भेजा है। सप्तरंग कुकिंग चैनल, इन्होंने कोई एक केस स्टडी भेजी है, इसको मैं पूरा भी पढ़ नहीं सकता। मैनपुरी उत्तर प्रदेश का मामला है, इसको मैं पढ़ूंगा ज़रूर। मैं सप्तरंग कुकिंग चैनल को यह अश्योर करना चाहता हूँ। रोहित वत्स जी, राम राम ताऊ जी, राम राम बेटा रोहित। सोनू राज यस भाई लिखते हैं। सौरभ लहाडे, ये सौरभ लहाडे इनका नाम है, रेगुलर लिसनर हूँ, thank you Supratim sir. Chef Ajay Moitra, खूब सुंदर इन्होंने लिखा है, very nice, thank you very much. Moitra साहब क्या बनाते हैं, क्या पकाते हैं आप, कभी लिखिए, बताइए थोड़ा और डिटेल में। Harnarayan Jangu, love you sir. हाँ, जांगू सरनेम से मैं पहले ही समझ गया था कि आपका ताल्लुक राजस्थान से होगा, और आपने मेरे ख्याल से किसी एक दूसरे कमेंट में यह भी बताया है कि आप जोधपुर से हैं। जोधपुर में मैं रहा हूँ तो मेरी बहुत हसीन यादें जोधपुर से जुड़ी हुई हैं। यशदीप शर्मा जी, ये बागपत बालाघाट, माफ़ कीजिएगा बागपत नहीं, ये बालाघाट MP से हैं और रेगुलर लिसनर हैं, अपने बारे में बता रहे हैं। उमर अहमद खान हाय सर लिख रहे हैं। वॉस्ट GGT आज 30 है सर, इन्होंने तारीख जो मैंने 29 बताया था इसको रेक्टिफाई कर दिया, thank you very much. Anoop Bhutani साहब, बनर्जी साहब, लोकेंद्र जी को भी साथ में बैठाया करो, जोड़ी अच्छी लगती है। भूटानी साहब आपकी सुझाव और सलाह पर गौर किया जाएगा। अभिश्रामी कुमारी, इनका भी कमेंट आया है, इन्होंने इमोजी भेजे हैं और उसको 4 रिप्लाईज़ हैं, तो 4 रिप्लाईज़ मैं बाद में पढ़ूंगा। संगीता सिंह, आप बंगाल से हो, इन्होंने पूछा है। हाँ, इनको रिप्लाई में किसी ने जवाब दिया है। अभिजीत कुमार, बंगाली ज़रूर हैं लेकिन झारखंड से हैं। बिल्कुल Abhijeet, thank you very much, आपने मेरे बारे में सही जानकारी दी। अभिजीत भी झारखंड से ही हैं जहाँ तक मैं याद कर पा रहा हूँ, शायद मेरे ही होम टाउन से हैं, जमशेदपुर से। उत्तम वर्मा जी, कमाल की बात है, जो लोग जुर्म करने से डरते नहीं उनको, जबकि उनको पता है कि ऐसा करने से मानहानि होगी। अरे मानहानि की बात छोड़िए वर्मा साहब, दुनिया में ऐसे लोग हैं जिनको मानहानि वगैरह से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनको सिर्फ अपना पैसा चाहिए होता है बस। मान सम्मान हो तब तो हानि हो, अगर मान सम्मान होता तो क्यों कोई इस तरह की गिरी हुई हरकत करता। जेपी राजपुरोहित, इन्होंने लिखा है कि बड़े सुस्त लग रहे हो बॉस। राजपुरोहित साहब यहाँ बैठा हुआ हूँ और चुस्ती कैसे दिखाऊँ। Anyway thank you very much, मैं हंसी मजाक वाले मूड से आपको ये बात कह रहा हूँ, अदरवाइज़ ना लीजिएगा। राम नारायण साहू साहब welcome back, बहुत इंतज़ार किया आपका, इन्होंने लिखा है। मिस्टर आर्यवर्त ब्लॉग्स के नाम से एक आईडी है, नेक्स्ट स्टोरी कब है आपकी प्लीज़ बताइए। इन्होंने 2-3 बार ये सवाल पूछा है, नेक्स्ट स्टोरी आज है। Prakash Chandra ji nice sir. Ram Narayan Sahu का मैंने जिक्र कर दिया। प्रभाकर एस गरड़, मोहित कुमार, सुमन राजभर, संगीता सिंह, विंदा विखे जी ने ये लिखा है कि उनका बेटा हमारे ऑफिस के पास नेटवर्क 18 है और अच्छे पोस्ट में नोएडा में वो जॉब करते हैं और उन्होंने कुल मिलाकर अपने बेटे से मुझे रिलेट किया और कहा है कि हम लोग शायद एक ही एज ग्रुप के हैं और उनको इस तरह की कहानियाँ सुनना अच्छा लगता है। उन्होंने ये भी लिखा है God bless you. Thank you very much Vinda ji, मैं बहुत कृतज्ञ हूँ आपके इस आशीर्वाद और दुआओं के लिए। रांची it's TT के नाम से एक आईडी है, उन्होंने रांची के केस के बारे में बताया और कहा है कि उसके बारे में मैं ज़रूर बताऊं। दंगोरा धर्मेश जी ने जो है ये लिखा है कि मैं नाराज़ हूँ क्या उनका नाम नहीं लेते। धर्मेश जी क्यों नाराज़ रहूँगा, आप बताइए, आपने ऐसा कोई जुर्म किया हो तब तो आप जैसे अच्छे लोगों से कोई नाराज़ रह सकता है। अशोक बिष्ट, इन्होंने कहानी बताने की शैली अच्छी है। इन्होंने ये भी लिख दिया है कि शम्स ताहिर खान साहब से भी अच्छी है और इसके बाद इस पर 8 कमेंट आए हैं। आप समझ गए होंगे कमेंट्स में क्या लिखा हुआ होगा, कमेंट में नहीं पढ़ूंगा। <laughs> तौसीफ़ अहमद, सर ये कब की घटना है? अरे मैंने जिक्र किया है तौसीफ़ साहब, अब तो मुझे भी याद नहीं है कब की घटना है, मैंने बीते कल उसका जिक्र किया था। सुधा पटेल जी, सर कानपुर में किडनैपिंग केस, किडनैपिंग का स्पेलिंग ठीक नहीं है लेकिन आप शायद वही लिखना चाह रही थी। 30 लाख की फिरौती दिया, उसके इन्वेस्टिगेशन क्या है? Prateek Rode, Jack ji, Faheem Khan 99, Diva knowledge, Ankit Yadav, Simran Shiwach, Pushpa Chauhan, Lakshya Malik, Dhating shooter, बहुत सारे कमेंट किए हैं इन्होंने, thank you very much. Sumaira Rathore, Pradeep भाई, सुभद्रा गांगुली, ये लिखते हैं कि वो वारदात और crime tak के फ़ैन हैं और सबके लिए शम्स सर, आप और लोकेंद्र सर जिंदाबाद लिखती हैं। Thank you ma'am, feeling honoured. Deep Chand, Pradeep भाई, Meena W, we miss you sir, thank you very much Meena ji, USA से हैं। निर्मल इंदु पात्रा, आप ओडिशा से होंगी या होंगे? नहीं होंगे ही। निर्मल इंदु, इंदु भी जुड़ा हुआ है ना, मैं निर्मल इंदु तो हाँ, निर्मल इंदु अगर दोनों में जोड़ दूं तो फिर वो एक मेल नेम बनता है। Welcome, बहुत बहुत स्वागत आपका सिमी अरोड़ा जी और ब्रजेश वर्मा जी और finally Margaret Lobo ji, Anjali Wal ji, thank you very much. बहुत सारे लोगों के कमेंट्स मैंने आज पढ़ लिए, बहुत सारा धन्यवाद आप लोगों को। मिस्टर रॉयल और वेंकटेश सावंत का भी मैंने जिक्र कर दिया, दीपेन मगार, ब्रिजराज सिंह, सुनैनन दिंदीगाला, राकेश इंदौर, इन्होंने कहा है कि कोविड ख़त्म हो जाने के बाद इंदौर आइए और इंदौर के बेहतरीन जायके वो मुझे खिलाएंगे, ऐसा कह रहे हैं। Thank you very much Rakesh ji, आप तो लालच दे रहे हैं बाकायदा एकदम, और इस तरह के लालच में मैं पढ़ भी जाता हूँ, मैं आपको बताऊँ तो। इंदौर में मैं गया हूँ, सर्राफा बाज़ार में रात को घूम कर मैंने कुछ कुछ खाया है वहाँ, और इंदौर में भी थोड़ा वक्त गुजारा है मैंने दैनिक भास्कर के साथ काम करते हुए, तो इंदौर से भी मेरी अच्छी यादें जुड़ी हुई हैं। इंदौर बहुत शानदार शहर है और इतने फराख दिल लोग हैं वहाँ के, मैं क्या बताऊँ।
बस पूछिए मत, मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है इंदौर के साथ। Thank you very much. तो ठीक है, मुझे लगता है आज के लिए इतना ही। बहुत सारे कमेंट्स और थे जिन्हें मैं पढ़ नहीं पाया हूँ, उनसे मैं माफ़ी चाहता हूँ। अगली बार जब मैं हाजिर होऊंगा तो मैं आज वाली स्टोरी के कमेंट बॉक्स में आप जो बातें लिखेंगे उनको पढ़ने की कोशिश करूंगा, जवाब देने की कोशिश करूंगा। ये सिलसिला यूं ही चलता रहे लगातार निरंतर। फिलहाल मुझे और मेरे साथी दीपक को इजाज़त दीजिए। बहुत खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।